नमस्कार मंडड़ी कशियास सर्व आयोप सर्व मजे दैस्नार आणि त्यायाश ओबत माझा नहीं का नहीं सर्वाड़ालेट्स अनि तुम्हीं सर्वजन प्रिपेड़ा आणि तुम्हीं एक्साइडेट्स आखी जो सेल बायोजी और टेक्नालोजी तो इसमें मैं ट्राय करूंगा कि कम से कम टाइम में पूरा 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 चाप्टर इन डीटेल मैं आपको समझा दूंगा ठीके तो चलिए भीया स्टार्ट करते हैं आज का इस लेक्चर को ठीके तो देख ले ना इअपर बात कैसी है बात कुछ ऐसी है कैसी है चलो मैं आपको बताता हूं कै सबसे पहले हम कवर करने वाले स्टेम सिल जिसके ऊपर छो है 1 वन Living बनने के औरakukan है ना हमारा question number one का ए और बी पार्ट इसमें आने के चांसे बहुत ज्यादा होते हैं ठीक है उसके बाद थ्री मास्ट में आने के चांसे होते हैं तो कैसे वह देखेंगे उसके बाद पायो टेकनोलोजी क्या होते उसके अप्लिकेशन क्या है वह सारी की सारी चीज़ेंगे ओके अब बाइट अब जी का कमर्शेल यूज क्या है कमर्शेल अप्लिकेशन वह देखेंगे ठीक है उसके बाद जो एग्री कल्चर डेवलोप्मेंट हुआ था फॉर एक्जांपल उसके साथ जो है फूड जो प्रिजर्वेशन हो यह सारी की सारी चीज़ें आज यहाँ पर डिसकस होगे तो चलिए जल्दी से इस चाप्टर को स्टार्ट करते हैं ठीक है ओके सो वेरी फॉर्स्ट क्या है यहाँ पर देख लेना यहाँ पर थोड़ा सा वह प्रीवेस इसक प्रफिजर्र्ट टैप्स एडh energy leaves of the sale is called as aauetology तो आपको पता हे यह सेलً है ठीक है यहसेल सेल के अनदर आपने देखा होगा कि यह निूकलिएस होता है ठीक है उसके आपने देखा होगा कि यहाँ पर क्या होता है यह dosage mitochondria होता है powerhouse of the cal होगा एब दिसके बाद आपने यह भी देखाओगा कि यहाँ पर क्या होते है यहाँ पर क्या होते हैं यह होते हैं हमारे यहाँ पर एंडोप्लास्मिक रेटी कुलम और यहाँ पर चोटे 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 यहाँ पर क्या लगे होते हैं यहाँ पर जो है राइबोजोम भी लगे होते हैं ठीक है उसके साथ हमने यह भी देखा था कि इसके अंदर क्य क्लोरोप्लास्ट भी होता है इस तरह से ठीक है क्लोरोप्लास्ट भी होता है उसके साथ यहाँ पर क्या होते बहुत सारे यहाँ पर ऐसे वैक्यों भी होते हैं तो देख लेना एक तो साइटलोजी में क्या होता है तो study of structural structure types okay the study of structure types and organelles तो यह देखो आपको अलग-अलग type के यहाँ पर क्या दिखते हैं यहाँ पर सेल्स दिखते हैं और आप अगर ध्यान से देखते हो तो इनका जो structure है वो भी क्या है बहुत अलग-अलग है फॉर एक्जामपल यह है blood cells यह सरप स्कीन tissue है कोई simple tissue है ठीक है तो यह अलग-अलग type के हैं और इसके अंदर अगर मैं जाओ तो यहाँ पर मुझे क्या बोलते हैं बहुत सारे अलग-अलग जो है यहाँ पर सेल्स भी देखने को अब भया जी stem cell होता क्या है तो ध्यान देना आपको पता है आपको पता है कि यहाँ पर यह क्या है एक एक सेल है और यहाँ पर यह क्या है यहाँ पर स्पॉम ठीक है और यहाँ पर यह क्या है स्पॉम अब जब इनका यहां से क्या बनता है फिर यह जाइगोट जो है अंदर ही अंदर अपने ही अंदर क्या करता रहता है यहां पर एक जैसा सेल आपने देखा कि यहां पर आया स्पर्म यहां पर आया एक इनका हुआ गेराव फ्यूजन फिजे इनका जाइगोट में स्पर्म यहां पर इंब्रियो के सेल ठीक अब यह जो एक जैसाइगोट है एक गॉतसीन ऐसे बना अब इस प्रेन के अलग होते हैं। यहाँ पर किडनी के सेल अलग होते हैं। यहां पर अलग उल्यकम होते हैं। तो यह जो group of cells दिख रहा है आपको यहाँ पर यह जो group of cells जो दिख रहा है यहाँ पर ठीक है यह जो group of cells है इसको मैं कहूंगा stem cell अब ध्यान से देना यहाँ पर बोला क्या है देफिनेशन देखना देखना मेरे पैरे बच्चों देफिनेशन ध्यान देना सब लोग दसेल क्या यहाँ पर मैंने सिलेट कर लिया हाँ दसेल वीज गिव राइस तुद अधर टाइप ऑफ सेल इस कॉल्ड अज़स्टेम सेल तो यहाँ पर देख लिए ना यह स्टेम सेल है इस सेल से यहाँ पर क से क्या बन रहा है हार्ट सेल और यहाँ पर बोल्स से क्या बन रहा है यहाँ पर बोल्स सेल से क्या बना यहाँ पर बोल्स बन रहा है समझ में आगे तो यह जो गुरूप आप सेल है या फिर सेल है एक सेल से एक सेल से मतलब समझ लो यह एक सेल होगा इस एक सेल से यहाँ प प्रॉपरेटै प्रेउंग॒ ये और प्रायमरी तेड़ाउंट। अंडिफ्रेंसेटेट कि कि नंभे immers Rush आधा लैक्षे देंक मट गान निफालब्र किल निफ णीवकृषा असेल हमका मैं इसघ्रा सबीक एक उन यह हख सेल जो स्टेम सेल एक काई करतो अलग अलग टाइब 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 बरो सब्सक्न पण बसुक्य होसे तस्य पाइब यहाँ आठार प्रत नहींग. लिवर शेल काय खरता प्रत्यक वेडिया ता पूरे तुछ लिवर सेल बने उला बने जाला था पूरे जाला था क्तारी फंट इकाश्ट ताइप रिदिफ्रेंशेटेटो मैं तो नो खाल सेल तो कुठले आपन टाइप चेक रहाए खरकना और सेल बने बना ना थाए झाल को म मैं कहूंगा undifferentiated cell जो continuously divide होते रहेंगे और अलग टाइप के क्या बराते रहेंगे cells बनाते रहेंगे okay self multiplying ability होती इनके पास क्या होते हैं मतलब खुद के बाद यह मतलब खुद से ही क्या कर देंगे यह divide करते रहेंगे डिवाइट करते cell है वो पूरा का पूरा क्या बना सकता है यहाँ पर एक औरकैन बना सकता है ठीके पूरा-का-पूरा नचे सब्सक्राइब और मिल्ञान से देखो तो से यह भी वर्टाइप यह होता हैं एक होता है के बारे मैं जान देता हूOG मेरे पास एग यहाँ पर है मेरे पास पर इंके यहाँ पर सेल है आफ्टर 14 डे आफ्टर 14 डे आफ्टर 14 डे यह अलग-अलग टाइपस के सेल में क्या हो जाता है डिवाइड हो जाने लगता है मतलब यह डिफ्रेंशियेशन होना लगता है इनके अंदर क्या होने लगता है यहाँ पर मैंने क्या कहा था यहाँ पर देखो यहाँ पर मैंने क्या किया था अंडिफ्रेंशियेटेड से लोते को से यह वाले फिर इनके बाद अंदर क्या आने लगता है इनके अंदर आने लगता है डि आफ्टर 14 टे मतलब यह जो जाइगोट का यह मतलब यह देखो यह गैमिट का जब फ्यूजन हुआ इसके 14 दिन के बाद यह अलग-अलग टाइप के सेल बनना स्टार्ट हो जाते हैं तो मैं embryonic stem cell मतलब मैं क्या कर लूँगा अगर मुझे embryonic stem cell चाहिए अब stem cell से क्या होता है यह अगर एक सेल मैं निकाल लूँगा किसी टाइप मतलब यह क्या कर लूँगा मैं प्रिजर्व कर लूँगा इसको मैं क्या कर लूँगा केमिकल में डालके प्रिजर्व कर लूँगा ठीक है अगर समझो अगर मैं अगर हूँ मेरे embryonic stem cell कब होते हैं बिफूर फोर्टिन दे मतलब last séstage में last est estégigate development होती है 14 दिन के अगर पहले 14 दिन के अगर पहले मैं अगर इंन गृूप अभ सेल में से कोई scales निकाल कर मैं प्रिजर्व कर लेका हूँ उसको मतलब क्या कर लूँगा यहाँ पर प्रिजर्व कर लूँगा ठीक है तो जब कभी अगर समझ लो मुझे फीचर में समझ लो मेरा हाथ कड़े ऐसा होता तो नहीं मैं बस बता रहा हूँ समझ हा समझ लो रेक्यूंब मेरी कृडणी जो है फ्टस साथ तो मैं क्या करूंगा यह जोमेरे सेंट Serk करके रखेंगा यह उनको कि Miko दूंगा करने लगेंगे यह उन्पर बनाने लगेंगे किड्णी फिर मैं नियुक्त बन जाएगा तो मैं इनको निकालूंगा कब मैं इनको निकाल दूंगा कब बेटा देखो यहाँ पर तो जब कभी फीजर में मुझे जरूवत पड़े तब मैं उसको क्या कर लोगा यूटिलाइस कर लूगा तो अब यह जो है देखो एक सेल जो है यह एक सेल क्या कर सकती है 220 डिफरंट टाइपस के क्या कर सकती है क्या कर सकती है एक सेल अलग अलग 220 डिफरंट डिफरंट टाइपस के सेल बना सकती है ठीक है तो मेरे पास अगर मैं एक सेल भी इसको प्रिजर करके रख देता हूँ तो क्या सकता है अगर में जो फीचर में कुछ प्रॉब्लिम आ जाए किसी सेल में मुझे प्रॉब्लिम आए बाए तो मैं इन सेल का इस्तमाल करके अलग-अलग टाइपस के मैं सेल बना सकता हो फॉर एक्जामपल मैं ऑस्टियोसाइट मतलब बोन सेल बना सकता हो होने लगे अलग-अलग टाइपस के सेल में अगर निकाल लेता हूँ तो भी क्या होता मुझे आगे फ्यूचर में इसका हेल्प हो सकता है तो यह हो गए embryonic stem cell जो की embryonic condition में तो इसके बाद आते हैं अडल स्टेंट सेल क्या होता है जब पूरा पूरा बेबी आएगा बाहर तो वह क्या हो जाएगा अडल्ट हो जाएगा ठीक है तो उसके अंदर से मुझे कई किसी किसी जगापर मुझे stem cell मिलते हैं ठीक है for example कहावर मिलते है मुझे एडिपोस्ट इश्यू में बोन मेरों में और उसके साथ blood में तो यह क्या है यह में सोर्स तो यह क्या है वह यह में सोर्स यह क्या है में सोर्से किसका अडल स्टेमसिल का और उसी के साथ मुझे blood from umbilical cord तो बच्चे के अंदर जो umbilical आप नाड मनतों नाड ते नाड जबा बेबी डीलीवर होतो तो तो जो blood मिड़तो तेला का मना सब्सक्राइब अधे साथ अंदर भी क्या होते हैं स्टेमसिल्स होते हैं अब यह जो अडल यह पूरा का पूरा जो पूरे जो स्टेंव से इनके में कुछ काम कर सकते हो एक्जामपल सेल थेरीपी में क्या होगा जैसे कि कुछ-खुछ इसमें क्या होता है यह ब्रेन से लेट है मतलब यह नियूरॉन से रिलेटेड होते हैं जिसके अंदर क्या होता है हमारा जो मेमरी है अब डाइबिटेज में क्या होता है जो हमारे पैंकराइस की जो इनसुलीन प्रोडूस करने वाले सेल्स है अगर वो खराब हो गए तो मैं क्या करूंगा stem cell लूँगा वो particular जगा पर छोड़ दूँगा तो वो stem cell क्या कर लेंगे वहाँ पर बहुत सारे insulin produce करने वाले cell को बना देंगे ठीक है तो damage हुआ जो पार्ट है वो क्या हो जाएगा recover हो जाएगा myocardine infection में क्या होता है कि जो हमारे muscles होते है हाट के muscle वो damage हो जाते है तो मैं क्या करूंगा simply वो stem cell को वहाँ पर भेज दूँगा तो वो stem cell क्या कर लेंगे वहाँ पर जो है muscle cells बनाना स्टार्ट कर देंगे इस तरह से हो जाएगा ठीक है उसके बाद organ transplantation for example liver kidney यह organ में क्या कर सकता हो stem cell के मैं बना सकता हूँ तो इस तरह से uses होते हैं ठीक है इनके ओके चलो भाया आगे देखते अब देख लेना यह किस तरह से stem cell देखना यहाँ पर क्या दिख रहे हैं मुझे यहाँ यहाँ पर फर्टिलाजेशन हो गया इन वीट्रो फर्टिलाजेशन हो गया ठीक है हमारे से मैं कुछ पॉर्शन यह पर रख लिया और इसको पर यहीजर तरह पर रख लिया और पर यहां WO गरखम के रखा तरह करोंगा अलग-अलग तैप के यहाँ पर सेल में इंपंड फीचर तिक वहाँ पर देखऊ यह ड म्हुत इंपोटन्ट करेंगें तो यह क्या करेंगे कुछ सेल जो है ऐसे के वैसे ही रहेंगे की वो क्या कहते हैं और यह क्या है यहाँ पर होता है यहाँ पर दिखाता है तो यहाँ पर होता है इस तरह से काम करना स्टार्ट करते हैं ठीके बच्चा उसके बाद आता है औरगन डिशन और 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 अगन ट्रांफिटेशनक्टेशन को औसा हम ट्रांस Early हम चुर्छा करते ारांस हमारी होती है kidney for example हमारी होती है kidney I am remember number तो ये और हम क्या कर सकते है यह हम transplant करते जरन्रली ट्राश्राइट करते है ठीक है आइज भी अललग लग ऑरक होते हैं जरन्रली ट्राइब कोई से आजें से हाट है pancreas kidney skin bone liver lungs तो यह क्या होते हैं सारे के सारे हम donate कर सकते हैं और हम इसको transplant भी कर सकते हैं transplant मतलब क्या किसी दूसरे का निकालका मेरे अंदर इसको लगाते रहा मतलब क्या होगा transplantation तो बॉड़ी डोनेट क्यों करते हैं जो लोग क्या करते बॉड़ी को डोनेट कर दे ताकि लोगों को पढ़ाई करने के लिए अच्छी जा सके हमारे उपर वो पढ़ाई कर सके तो यह हो गया चोटा सा ही टॉपिक दिया है अगर हम मर गए तो उसके बाद हम क्या करेंगे पूरी पूरी बॉड़ी जो ओर्राव में यह सारे के सारे और अर्गं पर डोनेट कर सकते कि अटनी ब मम पूरी है हां या ना चल टो उसके बाद सबसक्रिक का फोका हो होता है living कि तो living things में कुछ ना कुछ तुभी technology application apply करके technology के कुछ ना कुछ अप्लीकेशन अप्लाइब करके हम क्या ख़रेंगे एक कुछ ना कुछ तुभी एक बहुत सईसी चीज यहाँ पर invent करेंगे तो इसको अब खाइब रीजिशियर मतलब क्या होता है तेको यहाँ पर ये किया है आप ये वह पर अधर दाने देखोगे तो यहाँ पर सिट्स यहाँ बहुत जादा है लेकिन इसकी जो लेंध वो क्या है कम है on the other side दूसरा अगर यहाँ पर आप कौन देखोगे तो आपको क्या दिखता है यहाँ पर यह जो कौन है इसकी लंबाई बहुत जादा है लेकिन इसके उपर जो दाने है तो वो बहुत कम है तो मैं कुछ ऐसा चेंजेस कर देता हूँ जिसके वज़े से इसके जो dense seed का जो character है इसके अंदर आजाए और इसकी जो length है इसका character इसके अंदर आजाए तो मुझे जो यहाँ पर product मिला तो यह जो कौन मिला इसके यहाँ पर क्या मिला इसकी length भी बहुत जादा थी और इसके जो season THE University भी क्या है जी बहुत जादा थी यह क्यों possible हुआ यह पॉसिबल हुआ यहाँ पर क्या hybridization के वज़े से जो कि है बायो टेकनोलोजी का एक पार्ट समझ में आगे तो देखा क्या यहाँ पर artificial genetic changes and hybridization in the organism for human welfare human welfare मतलब क्या हम humans के अच्छाई के लिए अब देखो यहाँ पर अच्छाई होगी की फॉरमर को अच्छा यहां पर पैसे मिलेगा हमे अच्छा होग हमें इस आपफा नेकर में ठीक है भूर कम सौन टेकनोलाजी इस ब्रैंचेस आप साइन्स लाइग साज्ट्रोजी बायो केमिस्ट्री तो यह अलग-अलग फिल्ड जो है यह अंडर आते हैं अब बाइडगनलोजी का है वह देखने हैं इंप्रूइंग द एग्रिकल्चर इल्ड एग्रिकल्चर इल्ड मतलब पहले समझ लो एक एकर सेती थी उसके अंदर मुझे क्या मिलते थे फिल्डट यहां पर क्या मिलते थे बस फूट sinos मिलते थे ठीके लेकिन मैं ने क्या-ग्या यह अंदर मुझे को Cela कि God इंप्रूविंग अग्रिकल्चर एल मतलब जो खेती बाड़ी है उसके अंदर इंप्रूमेंट हुई वहाँ पर मुझे कॉंटिडी ज्यादा मिलने लगी ठीके उसके बाद उसके बाद मुझे क्या दिखनेंगों मिलता है प्रोडूक्शन ऑप हॉर्मोस-like insulin तो यह इंसुलीन किस तरह से बनाई जाती है पहले गोड़े के हिल्फ से बनाई जाती थी लेकिन आप वो घोड़े का जो मतलब यूज अभी बन कर दिया अब बैक्टरिया का यूज होता है दूटू बायो टेक्नालोजी ठीक है उसके बाद डेवलोपेंट आप हाई क्लास वेरेटी आप दे प्लांट्स थूद टेकनिक्स आप टीशू कल्चार तो अच्छे वेरेटी और उस प्लांट के अंदर एक एबिलीटी होती है कि वो डिजीज यानि कि पेस्ट के अगेंस व में नहीं रिया कोई से आपके बुक में दिया गया है यूज आप वेरियस एबिलीटी आप माइक्रोप्स लाइक योगर्ट प्रोडक्शन फ्रॉम दा मिल्क अलकोहल फ्रॉम दा मोलासे तो आपने सेवन नंबर की चाप्टर में देख लिया था ठीक है सेवन नंबर के चा सेल्स एक्जांपल प्रोडॉक्शन ओफ ऐंटिवाटिक्स सेल्श एक्षिप्ट रविध तस यहाब अपस्पेसिक सेल्स ठीक है तो हम एंटीवायतिक्स बनाते हैं जोकि एक करेंगे अलग अलग थोड़े से चेंज़ करेंगे और उसके वज़े से हुमन के लिए अलग से प्रोड़क्ट यहाँ पर बना पाएंगे ठीक है डेवलप्मेंट अब प्लांट्स एनिमल्स एंड प्रोड़क्ट आप डिजाइड क्वालिटी बाइजीन अधनल देखाएंगा उसके बहुत जल्दी क्या हो जाएंगे इसके बहुत जो यहां पर favourite जो होता है जो हेर कोश करने वाला जीन होगा या MAT कुछ अचे जीन वहां पर में डाल दोगा मैं सपर्म के अंदर ताकि मेरे बच्चा हो होगा उसके अंदर जल्दी से हेर पॉल ना हो तो यह क्यों पॉसिबूला ज़स्ट बिकॉज आप जीन मैनुपिलेशन ठीक है जीन मैनुपिलेशन प्रोड़क्शन आप यूमन ग्रोथ हॉर्मोन्स विद्ट हेल्प ऑफ जेनेटिकली मॉडिफाइट बैक्टिरिया तो यूमन ग्रोथ हॉर्मोन जो होते बहुत सारे अलग-अलग हमारे बॉड़ी के अंदर बनते अभी आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि वहुत कॉंप्लिकेट हो जाएगा ठीक ह तो वह अलग-अलग जो है यह भी कहा से बनते हमारे अलग से बैक्टिरिया से हम बना पाते हैं तो बैक्टिरिया का हम बहुत ज्यादा इस्तमाल कर रहें जास्ट बीकॉज ऑफ पाई टेक्नोलोजी में जो इंप्रूमेंट हुआ है तरह अंदर का है यूज ऑफ जनेटिक इन्वाल्मेंट असना जीन सा कहते रही इन्वाल्मेंट असना थे कुट अधर अपला जेनेटिक मदे अधर ओके चलो हाथ जाला है तैना अधर बेनिफिट्स का है बाई टेक्नोलोजी जो कि इट हास बिकम पॉसिबल टू इंक्रीज दा पर हेक्टर एल्ड और अधर आपना बाई टेक्नोलोजी एल्प निमिका यहां जामादे पास्षे काई यहां मदे पास्षे जाहत मैंगो मी प्रोडक्शन स्टार्ट के लगा जस्ट इस बिकाद बाई टेक्नोलोजी ओके तैना तर एक्सपेंसेस ओन डिसीज कंट्रोल हाव मिनिमाइज सिस्ट ड टेपन कसा बाई टेक्नोलोजी हेल्प नी ते आपना पूड़े जाओं बगना रहात ओके डीटू डेवलप्मेंट अव दफास्ट फ्रूट सेटिंग वेराइटीज इल्ड पर अनम हाज बन इंक्रीज फॉर एक्जामपल आधी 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 आप लाल माईते हैं मैंगो आ यहां पर बोला गया जो फास्ट फ्रूट सेटिंग वेराइटी मतलब क्या होता कि पहले आम आने में पूरे-पूरे पाक्शे मैने सब्सक्राइब एक आम आने में पाच्छे मैंने या फिर समय लोग कोई एक अगर अगर फ्रूट आता है तो उसको आने में पूरा पाच्छे मैंने जा रहे है तो मैंने उसके अंदर जीज के चेंजेस कर दिये जिसके वज़े से वह जो फ्रूट है मतलब एक ही महिने में पुरा पक जाए ए तो अगर बारिश आए या ना आए फिर भी थोड़े से कम पानी में भी क्या कर सकता है वह जो है मारा पूरा का पूरा पूरा प्लांट ग्रोह सकता है यह पॉसिबल की हुआ तो यहां पर दो टैप्स के क्रॉप बाइटेकनलोजी एक है है अब हाइब सीट में क्या होता है समझ लो प्लांट है और यहां पर मेरा क्या है बी प्लांट है अब एप्लांट के जो लिप्स है इसको प्लांट का बहुत बड़ा है लेकिन उसके अंदर क्या करता है कोई भी इंसेक्ट आके या फिर पेस्ट आके उस पत्य को खा सकता है उसको खराब कर सकता है उसके अंदर रेजिस्टन्स नहीं है लेकिन मेरे पास क्या है यहाँ पर बी है बी पालक है तो यह बी पालक क्या करता है उसके पास छोटा सा पत्ता है लेकिन और उसके अंदर मतलब क sentence हो अगर कोई इसको कीड़ा खाने आ सके तो कीड़े को खाने नहीं दे मतलब क्या कर देगा खुद के अंदर कुछ ना कुछ तो भी रिजिस्टेंस लाया उसने तो मैं सिंपलि क्या कर दूंगा इस a का इस a क Earlier लूँगा इस बी के सेट लूँगा और उनके अंदर क्या कर दोगा मैं hybridization कर लूँगा या फिर इनके अंदर मैं cross कर दूँगा जिसके वज़े से मुझे जो सी वेराइटी मिलेगी सी का जो पालक मिलेगा उसका पत्ता भी बढ़ा होगा और मतलब पत्ते वाला करेक्टर किस भी ज्यादा होगा तो इस तरह से मैं क्या करूंगा hybrid seeds बनाऊंगा genes of the two different crops are recombined to form the hybrid of various crops this is especially useful for the fruits ठीक है तो fruits को जो वेराइटी होते तो उसके लिए ज्यादा यूज होता है ओके उसके बाद genetically modified crop crop develop with the desired characters by integrating foreign gene with their genome are called as a genetically modified crop ठीक है तो मैं बाहर से कोई gene लाओंगा औरो प्लांड के अंदर डाल दूँगा ठीक है तो इसको मैं कहूंगा genetically modified crop genetically modified crop GMC ठीक है अब देखो GM crop कहते हैं उसको अब देखना जेनिकली modified crop यानि कि GM crops में एक एक्जामपल दिया गया आपको BT cotton अब BT cotton क्या होता है एक bacteria होता है Bacillus thuringiensis ठीक है एक학 compost यह जीन क्या करता है इस जीन के वजए से जो है यहाँ पर इस जीन के वज़े से यहाँ पर क न आ कुछ तो भी chemical निकलता है और कुछ च्माप न कुछ ंन्हक्ट विकल निकलता है अब इस chemical के वजचे से यहाँ पर जो यह बोल्वम है यह बोल्वम जो है यह क्या होता है मर जाता अगर यह केमिकल इस बोल्वम के पेट में चला जाए तो उसका पेट फट जाता है ठीक है अब यह बोल्वम क्या करता है यह समझ लो यह कॉटन का प्लांट है यह कॉटन का प्लांट है इसके उप लेकिन हमें यह पता है कि यह जो बैसिलस थूरेंजेस बैक्टिरिया है यह कुछ ऐसा केमिकल बनाता है जिसके वज़े से यह केमिकल अगर इस बोलवम के अंदर चला जाए तो यह क्या हो जाएगा बोलवम मर जाएगा तो यह जो केमिकल बन रहा है यह जो टॉक्जिन बन रहा है तो वो टॉक्जिन बन किसके वज़े से रहा है यहाँ पर यहाँ पर यह जीन है तो मैं सिंपली क्या कर लूँगा इस जीन को मैं निकालूँगा ठीक है और यहाँ पर समझ लो यहाँ पर क्या है यहाँ पर यह मेर क्रोप है इस जीन को मैं निकाल लूँगा और इस जीन को जो है मैं इस क्रॉप के अंदर यहाँ पर डाल दूँगा इस क्रॉप के अंदर यहाँ पर मैंने डाल दिया अब यह जीन ऑल्रेडी क्रॉप के अंदर प्रेजेंट है अब मतलब यह जीन क्या करेंगा क्रॉप के अं तो जैसे ही ये बोलवर्म इस छोटे से पत्य को थोड़ा सा खाएगा वो टॉक्जीन उसके पेट के अंदर चला जाएगा बोलवर्म के अंदर वो बोलवर्म क्या हो जाएगा मर जाएगा समझ में आगा है तो इस तरह से बेटी कॉटन बना जाता है तो यह मैंने जीन निकाला यह प्लान के साथ इंटिग्रेटर के उसके अंदर डाल दिया और क्या हो गया प्लांट खुद ही वो टॉक्जिन प्रोडूस करना स्टार्ट कर दिया है ठीक है तो इस तरह से बेटी कॉटन होता है अब इसमें क्या होता है ब्रिंजल वेराइटी इस देवलप बाई यूजिंग दजीन आइसलेटर फॉम दबैसिलस थूरेंजिस इस इंप्रू वेराइटी आप दब ब्रिंजल किल्स दपेस्ट इन दे सेम वे बीटी कॉटन बीटी कॉटन में इस तरह से कील करता है उसी तरह से सीऔ है इस वर्म को क्या करता है तो हमने क्या कर दिया वाजिए गोल्डन राइस अब गोल्डनरा समें क्या होता है एक जीन होता है जो कि क्या करता है विटामीन एक्चली क्या करता है देखो बिटा कारोटीन इस प्रिकर्सर फॉर दविटामीन ए तो एक जीन होता है यह जीन होगा किसी एक कहां से तो भी हम एक जीन लेंगे जो क्या करेगा बिटा कारोटीन त्यार करता है अब बिटा in the variety of the rice okay so yeah हमारा simple rice है इस simple rice के अंदर हमने जीन डाल दिया जो बहार से जीन डाल दिया जो क्या करता है बहुत ज्यादा amount वे विट्यामिन A synthesize करता है या फिर बिटा क्यारोटीन synthesize करता है तो फिर हमने यह जीन डाला और यह मतलब इस क्रॉप को मोडिफाइट करके हमने क्या बना दिया है आपर golden rice बना दिया यहापर क्या बना दिया मैंने golden rice बना दिया ठीक है अब देखना है अक compared to the normal variety मत इसके comparison में यह जो golden rice है which has been developed in 2005 ठीके content 23 times more amount of beta-carotene तो इसके अंदर समझ लो X amount of vitamin होगा या फिर vitamin A या फिर beta-carotene होगा तो इसके comparison में 23 times क्या होगा हमारे golden rice में vitamin A ज्यादा बनेगा just because हमने यह जो gene है इस मतलब क्या कर दे राइस प्लांट के अंदर डाल के उस मतलब crop को थोड़ा सा modify कर दिया समझ में आ गया बच्चा तो इस तरह से golden rice होता है उसके बाद herbicide tolerant plant मतलब देखनो यह मेरा क्या है यहाँ पर समझ लो मैंने यहाँ पर एक यहाँ पर plant लगा दिया यहाँ पर दूसरा यहाँ पर चाहिए यह वाले प्लांट के अंदर दिख रहे वो मुझे ब्लस प्लांट चाहिए लेकिन आजू-बाजू में बर में और अब यह होते हैं यह है यह है मेरा में क्रॉप लेकिन लेकिन बीच में जो प्लांट्स आये हैं बिना काम की उसको मैं कहीता हूँ वीड्स तो इस वीड्स को मारने के लिए मुझे क्या करना होता हूँ ठीक है तो वीड्साइट जब मैं छिड़काओ करूंगा तो यह मेरा में क्रॉप भी अफेक्टेट होगा लेकिन मैं कुछ ऐस क्रॉप को कुछ भी इफेक्ट ना पड़े उसका हर्विसाइट ट्रॉलरं प्लांट वेराइट इस ऑफ दो क्रॉप आर बिंग डेवलप डियू टो दिस इट हैस बिकम पॉसिबल तू सिलेक्टिवली डिस्ट्रॉइड वीड्स इलेक्टिवली डिस्ट्रॉइड मतलब ज विकॉझ वइक्वाइड ऊको टेक्नोलोची थे कर अतर कभाएग पडाया भागिक्रते ब्लांट सथा थी हम लिएप कर kitten तो इसको फास्ट बनाने के लिए या फिर प्लांट को नाइट्रोन फिक्सेशन करवाने के लिए यह अलग-अलग बैक्टरिया और जो हमारे प्लांट से वह क्या कर सकते हैं उसके साथ हम जो फॉस्पेट हमारे जो प्लांट जमी से फॉस्पेट लेते उसको फास्ट करने के लिए उसको मतलब जल्दी से फॉस्पेट लेने के लिए यह जो हमारे बैक्टरिया और जो हमारे प्लांट से वह क्या कर सकते हैं तो इनको ही मैं कहता हूँ बायो फर्टिलाइजर ठीक है ओके और इंप्रूट ओके तो बैक्टिरियल कुछ-कुछ बैक्टिरियल बायो फर्टिलाजर दिये गए फॉर एक्जामपल राइजोबियम अजोटो बैक्टर नॉस्टाक और एनवीन और उसी के साथ जो हमारा यह अजोला है य नुद्यूज बनता है ठीक है क्या बनोदाथ नुद्यूज बनोदाथ आणि अश्रप्रकार पूर्ण जगा करता है नाइट्रोजन फिक्सेज आणि फॉस्पर सुल्लाजेसर हे लिए हेल्फुल रहा दा ओके चलो थोड़ा फास्ट में चलो इन डीटेल में जानार मैं उ लेकिन वह दूद्ध जो था वह बहुत मतलब क्या होता कम कॉंटिटी में मुझे मिल रहा था तो मैंने कुछ ऐसा वहाँ पर जेनेटिक चेंजेस कर दिये उनके अंदर या फिर ऐसे कुछ भी उसके अंदर स्पर्म डाल दिए तो उसके जो होने वाला बच्चा है होने वा होने वाली मतलब गाय और गाय का जो बच्चा होगा जो उसकी सेकंड गाय आएगी तो उसको वह बस दो लिटर दूद्ध नहीं देगी वह कितना देगी पास से छे लिटर दूद्ध देगी यह क्यों पॉसिबल हुआ जस्ब कॉद्ध आप बाय टकमारा ची तो एनिमल हज की पीचे लिए इंसेमीनेशन एंडूसरा था एंब्रियो ट्रांसपर आप एगपी ट्रांसपर क्या होता है एक पहले गाय है जो कितना करती थी दो लिटर दूद्ध देथी ठीक है दो लिटर दूद्ध देथी लेकिन इसका, मतलब यह क्या है, मैंने एग लिया उस गाय का और दूसरा मैंने sperm डाल दिया, अब इस sperm के अंदर कुछ ऐसे characters हैं, जो क्या कर सकते हैं, यहाँ पर 5 से 6 लिटर तक दूद देने वाले characters के अंदर हैं, तो मैंने क्या कर दिया, simply इस गाय का एग लिया, ठीक है, यह sperm लिय तो उसके अंदर character कौन सा या, पास से 6 लिटर दूद देने वाला character इसके अंदर आ गया, फिर इस zygote को मैं लूँगा, और क्या करूँगा, यहाँ पर जो है, इस गाय के अंदर डाल दूँगा, इस तरह से यहाँ पर गाय के जो uterus होता है, उसके अंदर मैं उसको डाल अब artificial insemination क्या होता है, यह जो sperm है, मैं sperm लूँगा, और सीधा का सीधा जो है, गाय के, मतलब जो है, uterus के अंदर मैं डाल दूँगा, तो इसको मैं कहूँगा, artificial insemination, ठीक है, artificial insemination, ओके, it helps to improve both the quality and quantity of the animal product, मतलब जो milk होता है, जो meat होता है, ठीक है, wool जो होता है, उसकी quality और तरह सी इस्तमाल होगा, देखो, diagnosis and the treatment of the disease are two important aspects of the human health management, ठीक है, human health को पूरी दरह से manage करने के लिए, दो आस्पेक्ट, दो main steps होते है, एक तो diagnosis, उसके बाद treatment, मतलब एक तो पहले जो disease है, उसको पहचारना, उसके बाद उसके उपर अच्छे से treatment करना, यह दो चीज़े होते है ठीक है, टान तर, with the help of bio-technology, diagnosis of the disease like diabetes, heart disease, AIDS, dengue, etc, done very quickly, so, AIDS वगरे काया होतो, की तो, infections जाला नंतर, दहादा वर्षा नी माहीच होतो, ठीक है, पर आता, बायोडेक्नोलोजी मते एवड़े, इम्पूरोमेंट डाला है, की AIDS र कुना वेक्तिला जाला असल, तर, आपला लाए टेपन, आपन, कायको रुचे तो, लवकर आत, लवकर, फाइंड़ कोर सो, जस्ट बिकाज आप बायोडेक्नोलोजी, various medicines are used for the treatment of the diabetes, disease, example, hormones, insulin is used in the treatment of the diabetes, तो, एक मार्क के लिए यहाँ पर question बन सकता है, ठीक हो, जो हमारा होर्मोन होता है, insulin, यह किसके अगेंस काम करता है, य इस तरह से useful होगा, तो पहले, पहले जो ताCs hormone जो था, insulin, पहले घोड़े के अंदर का, जो insulin बनता था उसको लेकर हम क्या करते थे, human के अंदर डाले थे लेकिन human का जो insulin है, और घोड़े का जो insulin है, आप उसमें थोड़ा सा, क्या है, उसमें थोड़ा सा difference है, इसके वजए से जो घोडे से हमने insulin लिया और human के अंदर डाला वो इतना efficient amount में काम नहीं करता था तो मैंने फिर क्या किया human के अंदर human के अंदर समझनों यह gene है यह gene क्या कर रहा है यह insulin बना रहा है यह insulin बना रहा है यह जो जीन है human के अंदर insulin produce करने वाला जीन यह जीन और यह जो हमारा bacteria का जीन है इसको मैं क्या कर दिया मैंने integrate कर दिया इसको मैंने जोड़ दिया फिर यह जो जीन है मैंने क्या कर दिया यह पूरा पूरा जो जीनों में bacteria का उसके अंदर मैंने bacteria के अंदर ट्रांसपर कर दिय और आजुन बढ़ेगा मुझे रहाफ करें यहाफर बहुत सारा इंसलीन God मिल जाएगा कर नयौन का जो हो इंसलीन यहाप मिल गाइंतर बं 61 कैro के है प्र बना दिया ठीक बच्चा चलिए आगे देखते हैं आगे देखते हैं आगे क्या है वैक्षिन से एन्टीजन कंटेइनिंग मट्रियल गीवन टू एक्वाइर आईधर पर्मानट और टेंपरेरी इमुनुटि अगेंस चीया गया तो अभी आपक्रेंचली कोवीट गया कोवीट क के इमुनुटि इमुनिटे कुछ भी वाद यूज़ार जिसके इमुनुटि कवमित हो थिसके मुश्को प्रॉलिस पूरी हुआ है ये फिर है तो फुर क्या करती है बाहर से आने वाले harmful pathogen को मतलब जो कि बाहर से वैक्टरिया वाइरस आएंगे ठीक है फंगी आएंगे उसको मारने के लिए वहाँ पर पहले डंडा लेके खड़े होते हैं तो इसको मैं कहूंगा immunitive तो अब यह vaccine क्या करते हैं अब देखो सबढ़ लो यह Corona का वाइरस है इस Corona के वाइरस के उपर आपको यहाँ पर यह कुछ तो भी यहाँ पर ऐसे डंडे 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 दिख रहे होगे तो यह डंडे क्या है इस डंडे nothing but the यह होते है antigen यह क्या होता है यह होते antigen अब हमारी बॉड़ी जो है इस antigen को पहचान कर ही क्या बताती है कि यह जो है Corona का वाइरस है तो इसको मारने के लिए अलग से police force भेजो अब मैं क्या करूंगा वाइरस मतलब अब वैक्सिन में क्या करूंगा मुझे पता है कि बस यह वाले डंडो से जो है जो antigen के वज़े से क्या होता है यह जो पैथोजन या फिर वाइरस है यह पता चलता कि यह Corona का वाइरस है तो मैं simply क्या कर लूँगा इन antigen को निकालूँगा ठीक है इन antigen को को निकालूंगा यह फिर यह एंटीजन बनाने वाले जीन्स को निकाल लूंगा उसको मैं फिर से बहुत सारे एंटीजन बनाऊंगा और एंटीजन में बस क्या कर दूँगा मेरे बॉड़ी के अंदर डाल दूँगा अब अब क्या करेंगे मेरी बस利 यह जो एंटीजेन इसको पहिचान लगी और पहले से यहाँ पर को तैर करके रेंगी कि इस तरह से यहाँ होता यहाँ पर जो है डाप्र जो ऐ पर को रोना का वाईरस का गया हमारे बाडी के अ Anode प्रमने और टेंपरेरी प्रवारे मतलब किया पूरे पूरे जीवन भर चलने वाली इम्मिन या फिर ठोड़ी सी समय के लिए चलने वाली स्थाब्वाइरी ओढंड़ मतलब यह कोसी करणा मारा ता का क्षे अर मार दूंगा तो इसके उपर जो एंटीजने उसकोा आइडेंटिक्पाइगे और बॉडि क्या करेंगे पहले से त्यार रहेंगे ताकि फिर कोई रीन में अगर कोरोना का वाईरस आ जाता है फिर भी उससे मेंक्या कर सकता हूँ उससे मेंकर सकता हो खुद को बचा शकता हूँ तो इस तरह से पहले क्या हो दी यहाँ पर हचिन बना दी कि अब क्या होओर है 2002 इक ख्लhãल लोग उसको मार देंगे फिर उसके बाद उसको body के अंदर डाल देंगे ठीक है मतलब pathogen को body के अंदर डाल दिया लेकिन pathogen जाने की कुछ जरूरती नहीं है बस अगर मुझे एक लाइक एंटीजन यह एंटीजन को में बॉड़ी के अंदर डाल दूगा मेरी इम्मुनिटी उसको खाकर पहले से अपनी आर्मी जो है पूरी की पूरी तयार करकर रख देंगी ताकि जब रियालिटी में कोरोनों का अगर वाइरस आएगा तो मैं का कर दूगा मेरी है ओके चलो वैक्षिन प्रूदूस्ट विद रहेलप और बायो टेकनोलोजी आर मोर थर्मोस्टेबल थर्मोस्टेबल मतलब टेम्परेचर कम हो ज्यादा हो कुछ परक नहीं पड़ेगा उसके ऊपर ठीक है एंड रिमेन एक्टिव फॉर लॉंगर डिएशन एक्जामपल वैक्षिन आप दो पोलियो और हिपाटिटीज ठीक है वैक्षिस आफ दो पोलियो और हिपाटिटीज ओके चलो आगे देखते हैं उसके बाद एक एडीबल वैक्षिन एडीबल मतलब जिसको हम खाएंगे फॉर एग्जमपल यह पोट्याटो कैसे करेंगे अगर समझ लो एगर समझ लो यह एक यह क्या है यह जीन जिसके वज़े से एक समझ लो आइस सोलेशन आप डिजाइट जीन फ्रॉम्ट यूमन पैथोजन तो यह पैथोजन है इसके अंदर यहाँ पर यह एंटीजन लगे होगे यहाँ पर यह एंटीजन लगे होगे तो यह एंटीजन प plant virus के अंदर डालनुगा देखो यहाँ पर जो है मैंने इस gene को इस plant virus के अंदर डालनुगा तो मैं फिर क्या करूँगा यह potato का लीफ लूँगा इस virus को बोलूँगा जाभाया इस leaf को infect कर दे जब यह virus जो है इस इंफे मतलब प्लांट के लीफ को infect करेगा तो यह जो जीन है यह पूरागा पूरा जीन किसके अंदर चला जाेगा När हुआ के फिर इस फेल के छ लीफ है उससे में क्या शो करूंगा टीशू कल्चर फिर जो लीफ है उससे में पूरा का पूरा प्लांट बना दूगा उस पूरे के पूरे प्लांट के अंदर क्या आ गया उस पूरे के पूरे प्लांट के अंदर यह जो जीन है एंटीजन प्रूडूस करने वाला जीन यह आ गया ठीक है फिर यह प्लांट वाइरस तो यह जो प्लांट वाइरस और जेगा तो यह पीसे को मतलब इसको क्या गरेगा पूरा फॉरा प्लांट बन जागा रखेंगे एंटिजेंग कच्चा खाना आए तो एंटिजेंग हो जाएगे टीके वर्क और प्रोड़क्ट्स आप इडिवल वैक्षिन इस अ और यह बहुत जादा इंपोर्टन है बहुत जादा इंपोर्टन है ठीक है चलिए आगे देखते हूं तो कुछ-कुछ जो है ट्रीटमेंट में यूज होने वाली चीज़ है ईंसुलिःदा झाल काम करता है टाल के बच्छा ओक की सिमझ में आगया उसके साथ इसकें किसमेंडर कां करता है यहाँ पर कामग्रता है वह the प्लड क्लोटिंग नहीं होता है अगर कट जाए हाथ तो उसके बाद भी ब्लड जो है यहाँ पर भेहते रहता है बहते रहता है तो इसको मैं कहता हो ही मोफिलिया ठीक है इंटर्लुकिन किसके अंदर काम होते हैं कैंसर के अंदर इंटर्फेरों किसके अंदर काम होते हैं यह वाइरल इंफेक्शन के अंदर यह काम करते हैं ठीक है तो यह एक बार आप टेबल दिया गया है राइट टॉप कॉर्णर में ठीक है राइट टॉप कॉर्णर में जो है इसको याद रख ले एक मार्क के लिए सीधाँ सीधा मैंस दिपेर में आ सकता है ठीकश चलिए और खले अगर लेजिए उसकी बात है है युमन हेल्ठ मेजिध मुझा होता है कि भी जी यहाँ पर है एकक भी यहाँ है यहाँ पर एक है मेरा सेल ठीक है यहाँ पर यह दूसरा सेल यहाँ पर यह दूसरा सेल और यह जो सेल है एक दूसरे के पास होते हो अब समझ लो अब समझ लो इस सेल की उपर यह जो वाइरस है यह वाइरस ने क्या कर दिया यहाँ पर इंफेक्शन कर दिया ठीक है समझ मैं र अब देखो अब क्या हो रहा है ध्यान देना ध्यान देना ध्यान देना ध्यान देना सब लोग यहां पर ध्यान देना ठीक है अब यह एक सेल है इस सेल के उपर इस वाइरक सार वाइरस का क्या होगा इन्फेक्शन हो गया जैसे इस वाइरस का इन्फेक्शन इस सेल के उपर में तयार करने लगता है इस प्रोटीन आपने अपने बाजु-बाजु-में तयार करने लगता है इन प्रोटीन को कह क्या होता है यह chemical signal होते हैं जो कहते हैं आजु बजु के सेल के पाथ जा कर कि भाईया जी सुन लो हमारे ऊपर यहाँ पर क्या हो गया वाइरस का infection हो गया तो आप पहले से सतर्क रहो आप पहले से सतर्क रहो मतलब डीस इस ग्रूप आफ स्मॉल साइज प्रोटिन यूज़ीटमेंट ओफ वाइरल डीसीज ठीके वाइरस का जब डीसीज होता है तभी क्या होता है इंटरफेरों टेयर होता है यह आजू-बजु के सेल क्या हो जाएगे सतर्क हो तो अभी कोरूना का वाईरस इस से मैं क्या करूंगा सीधा जो है जिनोम ले लूंगा किसके अंदर डालएंगा औरídael अंडरोंगा और इंटर प्यार्न तयार होने के बात मैं पहले हमारे इंटर डी Erum को ढाल गई ताकि जब कभी फ्यूचर में जो है इंटर मतलब वाइरस का इंफिक्शन हो तब मैं क्या करूंगा वह वाइरस से लड़ने की मुझे ताकत पहले से मिली रहे तो इस तरह से इंटरफेरोल कब तयार होते बस और बस वाइरे इंफिक्शन में ही होते हैं वाइरेडिस में ठीके बच्चा समझ गया चले आगे बढ़ते अब चलिए भीया आगे वाला कॉंसेट देखते अब आगे का है जीन थेरेपी अब जीन थेरेपी क्या होता है समझ लो यह है मैरा सेल ही पैटो साइट ठीके यह क्या हो गया यह देखो एक्जांबल आए फिना अब यह पहले नॉर्मल सेल था लेकिन इसके अंदर जीन के अंदर कुस्ट भी गडबड़ी होगी जिसके वज़ें क्या होता है वो अभी नहीं पढ़ेंगे ठीके अब अब यह क्या करूंगा मैं अब यह आजू-बजू के सेल जो है पूरे के पूरे ऐसे होगे कि जिसके वजए से यह डुआ नांवलल जीन मैं लोगा और इसको मैं क्यागा इस नॉर्मल जीन को तो यह क्या हो जाएगा यह नार्मल जिद अच्छा प्रोटीन करने लगए और एस लेवर के कि प्रुडिमा त्यार हो देलिग King कुल को पुरे के अच्छे सैं A बॉडी फर्मिंग सेल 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 मंझे स्पर्म आणि एकला सूड़न बाकी में बॉडी मदल जेवड़े का सेल इसल ताला का मने चाहिए सुमेटिक सेल इस तो इसमेटिक तो इसमेटिक तो यह लिवर सेल मतलब हिपाटोसाइट इसके अंदर पहले डिफेक्टिव जीन आ गया ठोन लेकिन हमने अच्छा वाला जीन लिया उसके अंदर दाल दिया ठीक है ओके चलो यथれて समया क्लोनिंग क्लोनिंग मतलब क्या होता मेरा मतलब मैं एक मयोरसूर मेरे मयोरसर के जैसे एक एक्साइट्पली दुसरा मयोरसर Bosphay बना दिया मतलब ऑन बना दर क्लोन जुण फइक अब देखना क्लोन क्लोनिंग में अंब यह रिципलिक और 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 ऑओडल एक जै़से दूसरा सेल बना दो या फिर एक और जैसे में दूसरा और टो यह रेक C कि जैसे मैं दूसरा और्गानीजब मना दूंगा इसको मैं कहता हूँ क्लोनिंग उसको मैं क्या कहता हो मैं कौनिंग तो क्लोनिंग दो टाइप क्यों कहने एक होता है eat स्वाय अभी और दूसरा उता एक सिल समाटिक सेल सवादिक सेल के अंदर कह सा एक खुदAK का सोमेटिक सेल ठीक है अब क्या करता हूं मैं बस यह सोमेटिक सेल का यहाँ पर नुकलियस लूँगा सोमेटिक सेल का मैं नुकलियस लूँगा और यह सोमेटिक सेल के नुकलियस को मैं कहां पर ट्रांसपर कर दूगा मैं यह ट्रांसपर कर दूगा इस एक सेल के अंदर मैंने क किसके तरह काम करेगा यह काम करेगा जाइगोट की तरह यह काम क्या करेगा जाइगोट की तरह फिर इस जाइगोट को लूँगा और मैं क्या कर दूँगा इस यूटरेस के अंदर इसको ट्रांसफर कर दूँगा इस यूटरेस के अंदर मैं क्या कर दूँगा इसको ट्रांस से मुझे मिलेगा पूरा पूरा बेबी और exactly similar होगा क्यों कि यहाँ पर सोव इसके जो कुछ भी जेनेटिक क्यरेक्टर होगा वो कैसे होगा सोमेटिक एक सेल के जैसे ही उसके character होगे बस मैंने development के लिए क्या लिया एग लिया क्योंकि एग ही क्या हो सकता है यूटरेस के अंदर जाकर fit हो सकता है ठीक है तो इस में sperm का utilization नहीं होता तो example क्या है रिप्रोड़क्ट्ट्ट क्लोनिंग का डॉली शिप प्रसम पलिस डॉली शिप एक्जैक्ट सीमिलर दिख्थ है ते अब आता है थे यह थे लोटेश के अंदर डालने के जरूबत नहीं है मैं पेट्री ब्लेट में लोंगा जाइगोट्ट्ट ठीके यह पेट्री ब्लेट टिके इसके जैसे मैं ने क्या बना यह जाइगोड बना था ठीक है यहां पर मैंने क्या बनाया था यह जाइगोट बनाया था ठीक है यह जाइगोट ओके फिर इसको मैं क्या करूंगा डिवाइड करूंगा डिवाइड करूंगा डिवाइड करूंगा और मुझे क्या मिले गए embryonic stem cell मिलेगे पिर स्टेंव इसल का यूटिलाइज करके मैं अलग-अलग क्या करूँगा बॉडी फॉर्णिंग मतलब यह बना सकता हो उसके जैसे ही यहाँ पर क्या है यहाँ पर देखो अगर यह के embryonic stem cell के लिए embryonic stem cell embryonic stem cell पाने के लिए मैंने क्या कर दिया यह थेराबिटिकल कोनिक मैंने योज कर ली ठीक है ओके उसके बाद मैं जो है जीन क्लोनिंग भी यहां से सिखता हूँ जीन क्लोनिंग क्लोणिंग भी सकते कैसे जीन क्लोणिंग करेंग का यह ले लिए मैंने ilian earned करना इस यह ले लिया विली यह मैंने यहीनिजन ऌट्टरिया को अदर दीए में नगुरे नाल दिया तुकर यह बेक्टिरिया के यहां का यह यहां पर डिवाइड होता जाएगा और मुझे नमबर आप यहां पर क्या मिल जाएगा जीन्स मिल जाएंगे ठीक है तो इस तरह से क्या होता है मैं इस जीन की भी कलोनिंग कर दी तो टैप की रिप्रोद्क्रीक्षा टीराबिटिकलard क्लोनिंग ठीक है ओके उसके बाद आता from the sugar molasses with the transgenic is ठीक है तो यह ट्रांजनिक इस जो होता है जिसको हम ब्रीवर्स इस भी कहते हैं इसके हेल्प से हमने शुगर molasses से हमने क्या बना दिया यहां पर अलकोहल बनाते हैं ठीक है बच्छा ओके चलिए अब आते हैं environment and biotechnology microbes are very useful to clean the pollutant from the environment like treatment of the sewage and the solid waste तो हमने 7th chapter में जो दिखा था कि बहुत सारे microbes किस तरह से pollution control में useful होते हैं उसके कुछ example दिये है bioremitation मतलब क्या होता है absorption or destruction of the toxic chemical and harmful pollutant with the help of plants and microorganism तो plant और microorganism से हम क्या करेंगे जो pollutant होते हैं जो pollution करेंगे उसको हम तोडेंगे या फिर उसको मतलब यह प्लांट्स या फिर माइक्रोग्रिंजम क्या करें खुद के अंदर ले लेंगे जिसके वज़े से pollution क्या हो जाएगा कम हो जाएगा उसको हम कहेंगे बायो रिमेडियेशन तो कुछ-कुछ और जीनिक फ्रॉम दे सोई ठीक है तो यह टेरी स्विटय इडा आइवे क्या करता है आर्सीनिक को एब्ध ऑब गर्द जेनिकली मॉडिफाइट वेराइटीज आप दे इंडियन मस्टर्ड कैन can absorb selenium करते हैं ठीक है तो इंडियन मस्टर्ड क्या करते हैं जो सेलिनियम होगा ठीक है स्वाइल के अंदर उसको एप्जाब करेंगे त्यान अंतर सनफ्लावर केन एप्जाब यूरानियम और सेनिक तो यूरानियम जो हमारा रेडियोक्टिव मेट्रियल है उसको एप्जाब करने का काम कोन करेंगा सनफ्लावर बैक्टिरियम डाइनो कोकुस रेडियोटरंस इस हाइले रेडियेशन रेजिस्टर्स और्गिनिजम इट विन जेनिटिकली मॉडिफाइड और यूस तो एब्स और रेडियेशन होता है बहुत जादा तो उसको एप्जाब करने के चलौर और यूज इन फईयोटरेमिडेशन फईयो تم क्या होता है जहाँ पर रेमिडेशन तो पता है रेमिडेशन मतलब क्या होताया यह पूलूटर्स पर जावरं प्लांत करिंग सब्सक्राइबार फेस्य सकत विया धिया गया ठीक इंप्रेशन वो भी क्या उनीग होते इसके वजह से मैं दो काम कर सकता हो एक तो मैं आइडेंटिफाइट कर सकता हो क्रिमिनल को और उसी के साथ में जो है आइडेंटिफाइए फादर ऑफ एनी चैल्ड किसी बच्चे के जो है पिता को मैं फाइंड आउट कर सकता हो ठीक क्योंकि जीन्स क्या होते है थोड़े बहुत यहाँ पर मैच होते हैं तो हमें पता है जैसे हमारे आया मतलब फिंगर पृपिंट क्या होता है यूझनेक नेजी के वाजय से हम जो है किसी क्रिमिनल को अइदेटिफाई कर सकते हैं यह फिर हम बच्क दसक में बचार खर्लं और इस person can be established with the help of its available DNA this is called as a DNA fingerprint in ठीक है उसके जो है दो यूज भी यहाँ पर आपको बताए गए है उसके बाद आते हैं Green Revolution White Revolution और Blue Revolution किस तरह से होता है तो सबसे पहले देखा था Nowadays rate of the population explosion is at peak and it appears to the beginning of the 20th century ठीक है तो लोग population बहुत बढ़ गए लेकिन एरिया कितना है अपने पास क्रॉप जो है क्रॉप प्रोडिक्शन करने के लिए क्लिए क्लिए जो एरिया है जो खीती है बहुत क्या है कम है तो अब मैं क्या करूंगा अब मैं कुछ ना कुछ तुभी मैं थोड़ा सा इसमें चाहिए क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ गई लोगों खाने के लिए बराबर से मिलेगा नहीं तो चुद दो साइंटिस्टे फॉर एक्जांपल फॉर एक्जांपल नहीं कोई से दो साइंटिस्टे मेस स्वामीनातन और डॉक्टर नॉर्मन बोर्लॉक इन्होंने कुछ तो मतलब क्या कम से कम जगह में अच्छी सु कुछ दो भी अप्लिकेशन करेंगे और प्रोडक्शन जो है ज्यादा बढ़ाएंगी उसको मैं कहीता हूँ ग्रीन डिवालुशन तो क्या करना पड़ेगा इंप्रोवाइज डॉर्प वेराइटी आप डवीट एंड राइस ठीक या ना हो बस फैटिलाजस मारो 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 यह चीज़े नहीं करने प्रॉपर अमॉंट में हमें डालना है उसके बाद वाटर मैनेजमेंट जीतना पानी चाहिए उत्राई पानी देना है ठीक है यह अगर करते हो तो मुझे क्या मिलता है ज्यादा अमॉंट में यहाँ पर तो वेरियस पार्ट आप दे इंडिया वे रिच इन दे मिल्क प्रोड़क्ट ठीक है हवेवर दोस्प्रोड़क्ट वेर नॉट सबीचेंट टूमीट डूमीट अपड़ फार फ्लंच एरिया मतलब क्या जो दूर दराज में जो लोग रहते उनके पास जो वेरियस प्रोड़ अलग अलग जो है देश के हरे कोने तक पहुचाया ठीक है डॉक्टर वर्गिस कुरिन प्रूड तुरूड कॉर्परेटिव मुवमेंट और यूज और बाय टेकनोलोजी डैट डेरी कैन नॉट बी अलाइट बट इट वीड़ा मेंस्टीम बिजनेस तो लोग क्या करते थे पहले डेरी को जो है एज बाय मतलब क्या करेंगे उसको साइड बिजनेस के तोर पर यहाँ पर देखते थे मतलब खेती बाड़ी मेंस्टीम उसके बाद थोड़े से गाय रख लो ताकि एक दो लिटर दूद मिल जाए लेकिन वर्गिस कुरी ने कुछ ऐसा रिवालुशन लेकर लाया यहाँ पर कि यहाँ पर अब जो लोग है डेरी को ही मेंस्ट्रीम बनाने लगे क्यों कि वहाँ पर पता चला कि उनको पैसा बहुत अच्छे से मिल सकता है ठीक तो यह हो गया वाइट रिवालुशन के बारे में उसके बाद आते ब्रूलिवारिशन प्रोड़क नील करांती मिशन 2016 इसके अंडर गोवर्मेंट जो है लोगों को कितना देती है यहाँ पर 52 50% 200% सबसीडी देती है ठीक है ताकि आप जो है अलग-अलग पैसा लो और उसको क्या करो एपी कल्चर जो है जिसको हम कहते हैं ठीक है सारी पीसी कल्चर मतलब एक्वेटिक अनिम इसको क्या कहा जाता है एंड के एम 16 ठीक है एंके शिस्टींब भी कहा जाते है इसमें बस यहीं इंपोर्टन निल करांती मिशन एक मार के लिए यहां से आ सकते हैं उसके बादा आते हैं फटिलाइजर फटिलाजर क्या को ते जिसके अंदर कुछ ना कुछ तो भी मिनेरल इन पी के पोटैसियम फॉस्पोरस और सोडियम यह क्या होते हमारे जो है मेन कंपोनेंट होते ठीक है एंपी के ड्यू तो यूज ऑप ऑर्गानिक मैनिवर दो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अब यह जो एंपी के है ऐसे बैक साते और यह हम क्या करते हैं ऐसे मार देते है जो फर्टिलाइजर मारो भी खात मारता आपन बरो बरा पन साइल लग गरज आहे नहीं अटरी आपन काया करता है थे जा मारता है तो चैमिकल से अल्टमेटली का तो चैमिकल आए ओके सो इंस्टेड आप डैट हम क्या करेंगे बायो फर्टिलाइजर यूस करेंगे डिव तो ऑर्गेनिक मेनियर ओर्गेनिक मैनियर अपन इस दो आपन शेन खत मंद नहीं तो और अर्गेनिक मैनियर दूटी यूचप अजद और अपर लेयर आप अपनाली क्यामेलट्रिट अब डेश इंक्रीस एंद आए तो और छोट्टों चैन कौनेंच करा टीके टीक है तो गांडूल खट जब आपन यूस करतो तहां मैंजे तिल गांडूल दस्तिल आनी तक आपने निट्रीशन विल्यों जासते तो ते का अधर फ्रम ते का अधर तैयर अंतर से बोसे जह लैस फरमीं सॉयलेसbn सफ यह थोले सोर्मिंग पॉसपेल से लगामिट्रर्पोनी फैकंटर्पोनिक क्या आłbym नियृंपनिग गरती है अपने यॉधों आपनियं आ करता है वाला इस हो ईंसेक्टि-स आट गुद केमिकल इंश्टिश्पल जिल और फिरोफ ग्रोथ अपश्ट केमिसलर यह था इस फिर िहां और समय सिक्टुनी पेस्टिसाइड इस पोईजनेस इन नेचर और इट विल गेट एक्यूमिलेट मज़िए बायो मगनिफिकेशन इन दफूड वेव थूद वाटर एंद फूड पॉर एक्जांपल तुम्ही एक तांद्रणाची शेती है ठीक है तुम्ही इंसेक्टिसाइड मारला आते इंसेक हैं आप एक्यूमिलेट हो जाना थालस का मैंना इसा बायो मैंनिफिकेशन अब एक्सांपल और केमीकल पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड को से डिटी मैलाथियर पाईरोफोस ठीक है तो यह क्या है हमारे केमीकल इसेडिसाइड इस्टेड आप यूजिंग केमीकल फर लीटिराइजर भी कन यूस नज दार के फॉरोग इंसेक्टी वर्ला इंसेक्ट क्रणे के मारने की लिए केमिकल यूस ऐलाफस देर कि लेघे अरिक वेल घुनका रणे तो केमी सब्हुर्स मारेंगे कि निकलन ह गया ठीक है तो यह हो गया हमारे इंसेक्टिसाइट के बारे में दिया गया उसके बाद आदा ओर्गनिक फॉर्मिंग और गरिक फॉर्मिंग गान्रोड खट भगित ले ठीक है तो इंस्टेड आप यूज़िंग केमिकल फॉड़ फॉड़ एफेक्ट ऑन दे यूमन और इंड इवोमेंट बिकम अपरेंड आ बॉड़ीज आत्म दे जाव सब्सक्राइब बहुत शारे अपले अपली मते जाणा नहीं इन ओर्गनिक फॉर्मिंग इंक्लूट इन और्गनिक फॉर्मिंग इंक्लूट्स कॉंप्लिट बैन ओन चेमिकल फेडिलाजर्स पेस्टीज़ और यूज़ ऑप लोकल स्टर्डी वेराइटी और यूज़ यूज़ गटा था यूज़ ऑपन बिल्कुल पन यूज़ करना ना ही कि डांटर एप लेफिकल्चर तो हंद लिए अनि टेटिकां लगए फिसला के सब्सक्राब तो वहापर वह पर और वह निकेल और अरहेंगी और फिर चूनिक आराम सेiliar ह। ठीक है रीरिंग अप्धा हनीबिस फॉर गेटिंग हनी इसकॉल अपिकल्चर इन ओर इन ओल्डर देस्ट कलेक्शन अप्धा हनी इस दन भाई स्मोकिंग दाइज विद बर्निंग टॉर्च एंड देन कटिंग दाइज इंड़ पीसे इस दन तो पहले क्या करते हैं लोग प्लेट के ऊपर गरेंगे यह मजब मख्या आके रहने लगेगी तो हम्रीरे से उस्मधियों मक्य को हटाएंगे यह यह सूट पहना जाता है मुझाम के को हटाएंगे इस हाइव को अनी निकालने के बाद फिर से वह चत्ता जो है वहाँ पर जाके लगा देगे ठीक है उसके वाज़े जब मदुमक्या भी नहीं मरेंगे उनका घर भी वैसे के वैसे रहेंगा सब अच्छे से रहेंगे ठीक है इस में देड़ कॉस्ट दिस्ट्रक्शन आप अफ यह यह करने से बर्निंग टॉर्च या फिर स्मोकिंग कर इन एक अपिकल्चर हनी बीस आर्यार इन दो वुडन बॉक्स तो यह रूडन वॉक्स है उसके अंदर क्या जाता है हनी वीज को वहाँ पर रहनी के लिए जगा दी जाती है उसके बाद आते कल्टिवेशन ओप मेडिसिनल प्लांट इंडिया हाज बिन गिप्टेड विधा ग्रेट बाइडावर्सिटी बहुत सारी वेराइटी से हमारे पास प्लांट के इंडियन सीटीजन है इस्टेबलीच दे हमबल एंड स्ट्रॉंग रिलेशन विद नेचर वी हाव ग्रेट ट्रेडिशन आप आयुरवेदा एट क्यूर्स दद्डिसेज विद एफ आप देन आचररल रसोर्सेस टोना शोरसेस में एग्जांपल हमें अधा थोड़ा वेशी का ठीक है आदा थोड़ा वेशी का ठीक है मजे का होता अपला अडूड सा जो खो ने फेक्त रख्षाद थे वाइजा और हे थोड़ा सी या मला रख्षाद ठ्वाएजा ठीक है बायोड़ी सिटी खूब जासता है आयुरुवेदा साप लामधी यूज होता है ठीक है ओके अनि तार्व तर्लास्ट टॉपीक है तो तो मझे फूट प्रोसेसिंग फूट प्र तो मैं क्या करूंगा मैं क्या करूंगा यह जो मैंगो का जोगर में जूस निकाल का किसी पर रख देता हो कहीं पर रख देता हो तो वह खराब हो जाएगा तो उसको बचाने के लिए मैं अलग-अलग यहाँ पर स्टेप फॉलो करता हूं ठीक है तो उसको मैं कहूंगा देविटार रखेशन क्या गवांगा उसको मैं फूड फ्रीजर्वेशन ठीक है फूड फ्रीजर्वेशन में बहुत अलगला स्टेप साथ है फॉर एग्जांपल स्टोरेज दो कोल्ड टेम्परेशन में उसको रख तो ठीक है या फिर स्टोरेश्टू ड्राइब तो अम बे तो काया ना ना प्रिजर हों जाना ओके तर अंतर सॉल्टिंग उसमें सॉल्ट एड़ कर दूंगा एरटाइट पैकेजिन ताकि उसमें कुछ भी मायक्रोब जा नहीं पाएंगे एरटाइट कर दूंगा ठीक है क्या प्रिपेरिंग मुरब्बा मुरबा मगीत ले लॉंस बग समझा दू अगर कोई भी दिखके तो कमेंट सेक्शन में पूछ लो मैं आपको पूरा पूरा एक्स्पेंड कर दूंगा ठीक है तब तब के लिए नमस्कार मंडड़ी धन्यवाद